हाई गाई मैं उमानाशिक और आप लोग का अपनी यूटीब चोनेल में बहुत स्वागत है दोस्तों को बहुत से कमेंट आएट है कि इसके उपर कुछ वीडियो देजिए तो आज चलिए मैं कर्शा बारा में ग्रामर सुन कने जा रहा हूं दोस्तों इसके पहले वायस और आज की वीडियो आप लोड कर चुका हूं और प्लेलिस्ट में जातर को वीडियो आप देख लिए चलिए आज की वीडियो मैं टाइम रेश्टियों करते हैं आगे बढ़ने से पहले आपके रिक्वेस्ट है अभी चैनल को सब्स्क्राइब करके बेलाइक कर दबादेजिय सब्सक्राइब करते हैं और आज मैं आपको पढ़ने जाना हूं की एक मिला देना होता है कंबाइन करना कंबाइन मतलब जोड़ना मिलाना होता है तो अब यह यह डेपनीशन हम लुख ले है आपको इसके साटिस का लेले ची डेपनीशन सब करने मिलेग आपको तो तो आप कंबाइनिंग more sentences into one big sentence is called synthesis मतलब कई छोटी छोटी वाक्यों को मिला कर एक बड़ा वाक्य बनाना ही क्या कर लाता है synthesis करता है synthesis आपने करेंगे सिर्फ synthesis ही बोल दिया करेंगे आपका हो जाएगा काम तो दोस्तों आप चलते हैं देखते हैं कि synthesis अपोजिट आप एनालीसिस जो है एनालीसिस का क्या है विलोम होता है उल्टा होता है तो आई यह देख लेते हैं synthesis मतलब होता है संसले सब्सक्राइब तो इसका मतलब आप कई छोटे छोटे वाक्यों को मिला कर एक बड़ा वाक्य बनाना ही क्या करता है synthesis कर आता है गाते हैं इतना तो चैनली आपको क्लियर ओगा मैं पुरा आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों सिंथेसिस करते समय आपको एक बात ध्यार रखना चाहिए कि जो छोटे-चोटे वाग्य आप जोड करके बड़े वाक बना रहे हो तो दोनों में सबस्क्राइब खा little sentences ज्ण होका मतलब पर शओ सिंटेंस ज्युक है मतलब कई चोटे चोटे वाक्यों ग मिलाकर इन्टू one simple sentence मतलब कई छोटे चोटे वाक्यों को मिलाकर एक शाधार बड़ा वाक्य मनाना अधु की मलाना कॉमदि सैन मद चोटे चोटे वाक्यों को मिलाकर एक मिस्ट्रित वाक्य बनाना, complex मतलब मिस्ट्रित वाक्य बनाएंगे, अग तीसरा topic हमारा होगा, combination of more simple sentences into one compound sentence, compound मतलब सभी वाक्य होता है, तो कई छोटे-छोटे साधार वाक्यों को मिला करके, एक सभी वाक्य बनाना सीखेंगे दोस्तों, तो अब हमारा पाहला अब सुरू करते हैं, combination of more simple sentences into one simple, मतलब कई छोटा-छोटा साधार वाक्य को मिला करें, अब कैसे हमें एक साधार बड़ा सा वाक्य बनाएंगे, उसका अब हम इस्टरिक करेंगे, अब आपको हम बताने जा रहा हैं, कैसे करना है, तो आई ये समझते हैं दस्तों इसको एक, अब इसका जो नियम तो बहुत सारे इसमें है, simple sentence मुला करें, बहुत सारे नियम है, तो इसमें पहला नियम हमारा है, participle का, तो पहला रूल है, बाइदे यूजा, participle, मतलब participle का हिंदी में मतलब आर्थ होता है, क्रिदंद, क्रिदंद का प्रियोग करके हम कैसे चोड़ेंगे, उसका अगली वीडियो में थोड़ा थोड़ा देते रहेंगे, आपको फूरा मेरा, देखिए समझे, तो देखिए पहले, आप समझे, participle का मतलब क्या था, क्रिदंद का मतलब क्या था, वाट पर्टी सिपल, ये डफिनिसान लिखने जहां, दपहर माप्हुआट्वाः, वीच वर्टा था, आ अजोड़ ञेक्ट्यू, इच काझ पार्टी सिपल, मतलब क्रिया का वह रूब, जो, भी, विसे सड या संग्या का काम करे, उसको क्या करते हैं ठीक है मतलब ख्रीया है तो जोड़ते समय हमें ध्यान काई यह तरही होगा जब्सभी वाक्यों कारता क्या हो एक ही और एक दूसरे की नियुकेर कड़ा विक डीकरता हो तब पाड़ी सीपल से जोड़ते हैं और इस通बिर यह लिए अब ठीक है और जो काम पहले होता है उसरी को हम क्या करते हैं पर्टिसिपल बनाते हैं सुरुर। जैसे है कि आई आई सा और लायन आई सालायन मैंने एक सेर देखा अदूसरा वाक्या है आई रैं अवे रैं अवे अब इयो वाग क्या है मैंने एक सर्व देखा और मैं भाग गया तो यहां क्या चार दुसरे वीवो कर रहा है तो इसको जोड़ेंगे और देख रहा है इसमें क्या है कि यह काम कैसे हो रहा है जटके आपके族 हरा है तो इसकर आपन पूरा बताएंगे ने कैसे करना हुए तो आप पहले सीख लेता हैca PARTICIPAL कितने होते हैं, तो पहला PARTICIPAL होता है, हमारा PARTICIPAL, ठीक है? PARTICIPAL, पर्टि सिपल अब दूसरा होता है आपका PARTICIPAL, PARTICIPAL हुए है? अब तीसरा होता है PARTICIPAL捜न, PARTICIPL, है अब इसमें दिखने यह चोंगे तो इसमें क्या करेंगे यह नाइट वॉर्भ यह चोह काम पहले हुए उसका क्या बारा उसमें क्या करेंगे निकार केए भरशलें के divinary क होगे रिखने हृँ सब पाहेंगे बस बने को इसको लिख लीजए जब । ऐग में आइन्जी जोड़ दे और वह क्या कर या नाउं करने लगे तो उसको क्या करते हैं फेजेंट काते हैं दूसरा पास्ट पा såटम मतलब हैं मतलब जब क्रिया का तीसरा रोप एगर करें तो इसको क्या करता है पास्ट पार्टिसीपल करते हैं और उसके बाद पर्फेक्ट पार्टिसीपल होता है में कि हाइविंग के साथ अगर क्रिया में हाइविंग लग जाए तो जो है अर्जेक्टि को काम करने लगे तो इसको हम पास्ट पर्फेक्ट पार्टिसीपल काते हैं तो यह हो गया अब आइए चलिए देखते हैं कि प्रेजर चाहिए इस को जोड़ने के लिए पहली भात हमें द्यान होना चाहिए सब्जेकट है । मतलब अगर करता है तब हम हॉन प्रेजर्ट से जोड सकते हैं दूसरा पॉइंट हमारा इसका है कि असदेनली कि सटेनली वर्क है दन मतलब जो कारें अचानक होना चाहिए जटके सी काम होना चाहिए तब हम किसे जोड़ेंगे प्रेजन्ट पार्टीसिपल से और उसके बाद कसंदेट से मुझार कार जो है जटके सोना च मतलब काम जो है एक दूसरे पर निरभर होना चाहिए स्वतनता पुरुवक नहीं हो रहा है एक दूसरे पर निरभर हो तब हम प्रेजेंट पार्टी सीपल से हम वाक्षों को जोड़ेंगे तो जोड़ने का नियम यह है दोस्तों कि पहले जो कार्य आपका पहले हुआ है उसक तो आप क्या करेंगे प्रेजेंट पार्टी सीपल बनाएंगे प्रेजेंट पार्टी सीपल कैसे बनेंगा क्रिया में आई एंजी जोड़ देंगे तो आपका प्रेजेंट पार्टी सीपल बन जाएगा अभी हमने जो वाक की लिखा था तो उसी को हम ले लेते हैं और आद दूसरा वाक्या है I ran away I ran away मैं भाग गया अब चलिए इसका combine कीजिए combine combine क्या होगा दोस्तों इसका combine कर दो तो combine अब इसको कैसे करेंगे इसको दोस्तों पहले समझी क्या है मैंने एक सेर देखा और यहां पर आई रहने तो करता तो देखो पहले दोन से महला यहां भी आई है यहां भी आई है तो प्रेजंट से जुड़ेगा अब उसके काम कैसे हो रहा देखो पले अजम आप से बेखूंगे बैठो कि चलो अच्छा बैट के हाल चाल पुछेंगे फिर चलेंगे बागेंगे नहीं आ कौन से काम पहले हो रहा है से पहले देख रहे हो ना भाग बाद में रहे हो तो पहले से देख रहे हो जो सा यहां पर देख रहे है आपको सा तो सा का पहले रूप क्या होता है सी होता है सी में आई अजी आप जोड़ देंगे त्यों जागा सी इंग सी इंग सी इंग अ ला आई रैन आवे यह हो गया आपका ठीक है अब चलिए कुछ और भी आपके एक तर्टिशन में क्या में जो पुछे गए बोड में उनका एक जांपर भी आपको देता हूं देख लेते हैं कि अगर किसी वाक में यह लिंकिंग वर्ट जैसे इज आर एम वाज वर्ट यह सभी आ उसको हटा कर उसके जगप आप क्या लगा देंगे बी इंग लगा देंगे बी आई यां जी तो आई एक्जांपल से हम आपको क्लियर करते हैं जैसे हां तर टाइगर वाज हंगरी मतलब सेर क्या था भूखा था और ही कीड अगोट उसने एक बकरी को मरा यह भी आपका सब्सक्राइड कहीं तो आपका क्मबाइन हो जिया अए का इसको को में इसको की आज होगा वी इंगर अब इंगर इंगर यह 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 आर यह यह भी कंगरी अब कामा मार कर और यह नहीं लिखेंगे यह ड़ जो नेम है तू उसको यहां पर लिखेंगे ठीक है बीइंगांगरी ड़ टाइगर लीडगोट पां दिखें अंतर आया नहीं जाले सेर भूखा था दुसरा समें एक बकरी को मारा आव इसका बीइंगांगरी ड़ दो इसका अर्थ जो है क्या लाया जाता है कर लाते हैं तो चलिए अब आता है में इंक्स हमारा टॉपिक है यह करता अलग अलग हो अभी मैंने बताया करता सेम होना चाहिए लेकिन बाइदेवे मालीजी करता अलग अलग आ गया तब क्या कंडिशन बनेगी तो आइए उसका केस नमार फ़र्ष्ट है कि अगर कोई वाक है दोस्तो इट से सुरू हुआ है तो उसमें अगर वाज में है तो उसमें बदलेंगे इसमें इत्त को वहाँ पर में लिख लेंगे तो जैसे इति उसमें कि इतो हुआ होलिडे honor चुटी थी वी दिडान बट व्लेहन होमलोग स्कुल नहीं कया अब इसको कीसे करेंगे यहां की हैथ है शोटत आप अब नूंस इत अब वाज के जग़ा लगा देंगे, बीइंग लगाएंगे, इत बीइंग, इत बीइंग, हॉलिडे, अब कामा मार का दूसरा वाकी जो पुरा उता लेजे, फिर वी डिड नाट, वी डिड नाट गो तू इसकोड, ठीक गई, इस तरस इसको कर लेंगे, अब सुरू करते हैं केस नमर सेकेंड, यदि दूसरे वाक्य का करता का संबंद पहले वाक्य के कर्म से हो, तो दोस्तों अकर ऐसा भी होता है कि दोनों करता से नहीं होते हैं, मतलब पहले वाक्य में जो कर्म होता है, तो दूसरे वाक्य में जो करता है, उस संबंद होता है, मतलब वही पहले वाकिका करता हटा देते हैं और दूसरे वाकिका ही जो आपका वर्भ है उसी को हम पार्टिसीपल में आएंगी चोड़ करके कर्व के बाद लिख देते हैं आई एक जामपन से क्लियर हो जाएगा आपको जैसे आई साम मैंने एक आदमी को देखा अदमी है वहां हमारा पार्टिसीपलक कहा शुरू हो जाका यहीं जो आपका इस पी यहें उसी तो आधमी को इसको हटा करके smoking यहाँ पर हम लिखतेंगे लगा करके आपका sentence बन जागा क्यों हो जागा क्या I saw a man I saw a man यह हटा दिते अब यहाँ पर ही कि जिखा पर यह मैं में अर्जस्ट हो गया जी I saw a man smoking a cigarette मैं एक आदमी को सब्सक्राइब देखा इस तरह से आप करेंगे अगर कर्म से संबंद तो दर से को जोड़ेंगे जरूरी नहीं है कि इस रूमें ही आया जी वाला फर्माना चाहिए अब आए ने अगर दोस्तों अभी आपने देखा कि इस दो ही वाक्या रहे थे अगर दो से अधी का वाक्या रहे है तो इसको हम क्या करेंगे जोड़ देंगे अलाइस्ट में उतका माला के वह वात्य उतार लेंगे जैसे आप पहले किये थे तो जैसे हैं पर दो अगर हो गार में इसने रहा किया है uh हो जागा से जोड़ेंगे इसको है तो इसका क्या हो जागा टेकिंग इंडा टेकिंग एम्म हो गया निश्ण ना लिया और कामा मार करके इस वाकियो तालीजिए इस तरह से इसको हम कर लेंगे दोस्तों आई यह कुछ और एक्जामपल देख रहेते हैं संजा रहेते हैं आपको इस पर ऐसे इन पुरती सेंटेंस हो गया तो उसमें आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कैसे करेंगे तो आई यह देखते हैं जैसे एक एक्जामपल है इस तरह से करवार की इंप्रेटिव काया है तो यहीं तुरंट ता लिजी इस तरह से तो तर्निंग है तर्निंग तू दर राइट अब कामा मार करके यह वाट कुड़ा हो ता लो यो विल यो विल यो विल देन यू विल देन फाइंड दर हाउस हो गया इस तरह से हम इसको करेंगे तो दोस्तों आज मैं आपको प्रेजेंट पार्टिसीपल बता दिया और बाकी जो है पास्टो परफेक्ट पार्टिसीपल नेक्स दे आपको हम देंगे अगर यह च्रीक्स आपको पसंद आया अच्छी लगी वीडियो तो एक लाइक मारेगे अगर यह च्रीक्स आपको पार्टिसीपल पार्टिसीपल प्रेजगे इपको प्रेजेगे इपको प्रेजवियो प्रेजगे कर दोड़ोर प्रुटर ऑनो मरिया नियों यालिक तो